सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका दोबारा से revive Coding में। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप किस तरीके से जो मोस्ट कॉमन इवेंट होते हैं, ठीक है, जिसको आपने हैंडल करना होता है यार किसी भी एप्लीकेशन के अंदर, ऑन चेंज और OnClick, ठीक है, तो इन दोनों इवेंट्स को आप किस तरीके से Qwik के अंदर मैनेज करते हो, तो इसको हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो यार अपने पिछले वाले एग्जाम्पल पे आ जाते हैं जहाँ अपने स्टेट को अपन ने मैनेज किया था, ठीक है। तो चलो आ जाते हैं स्टेट के अंदर और यहाँ इंडेक्स डॉट टी एस एक्स के अंदर, ठीक है। अब यार हमने अपन ने यहाँ क्या बनाया था, अगर आप यहाँ जाओ, मैं आपको रूट में राउट में लेके चले जाऊँ तो हमने स्टेट पे आ जाते हैं और यहाँ हमने सिंपल सा आ, ये अपनी छोटी सी कोडिंग की थी जहाँ की हमने देखा था कि हम किस तरीके से यूज़ सिग्नल और यूज़ स्टोर को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो चलो अभी हम देखेंगे कि यार किस तरीके से हम आ, सबसे पहले देखते हैं कि किस तरीके से हम यूज़ जो इनपुट है, ठीक है, तो मतलब ऑन चेंज को हम किस तरीके से हैंडल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पहले मैं इसको सबको हटा के, ठीक है, एक सिंपल सा कंपोनेंट बना देता हूँ एक ऑन चेंज के लिए, और हम बनाएंगे दूसरा एक OnClick के लिए। और यार यहाँ मैं क्या करूँगा, यहाँ जो मैंने ऊपर जो भी स्टेट्स मैंने बनाए थे इसको हटा देते हैं, ठीक है। और इसकी जगह हम क्या लेते हैं, सबसे पहले तो यार मैं दो अपनी स्टेट लूँगा, ठीक है। पहला तो मैं स्टेट लूँगा जिसमें कि मैं एक काउंट लूँगा, ठीक है, क्योंकि मैं OnClick पे एक काउंटर बनाने वाला हूँ जहाँ कि आप प्लस और माइनस को क्लिक करोगे, ठीक है। और दूसरा मैं ऑन चेंज पे एक इनपुट बॉक्स बनाऊँगा, ठीक है, और उसकी वैल्यू को हम देखेंगे किस तरीके से उसकी वैल्यू चेंज होते हैं, चेंज होते हुए हम किस तरीके से स्टेट की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला चलो हम एक इनपुट के लिए बनाते हैं स्टेट, और यहाँ मैंने एक इनपुट नाम का वेरिएबल लिया हुआ है, ठीक है, और इनपुट वन ले लेते हैं, ठीक है, ताकि इससे कन्फ्यूज़न ना हो। और then हम एक बनाएंगे काउंटर के लिए, और यार यहाँ मैंने इस काउंट की इनिशियल वैल्यू क्या रख दी है, ज़ीरो, ठीक है। तो अब नीचे आ जाते हैं और यहाँ हम एक इनपुट बॉक्स लेते हैं और यहाँ हम लिखते हैं कि भाई ऑन चेंज पे क्या होना चाहिए। तो बेसिकली यार अपने को ऑन चेंज पे बेसिकली क्या करना है, इस इनपुट की जो वैल्यू है, ठीक है, इसको चेंज करना है। जो भी हमारे इस इनपुट में वैल्यू आए, ठीक है, वो बेसिकली कहाँ चले जाए, इस इनपुट वन के अंदर चलती जाए, ठीक है, सेव होती जाए, ठीक है। और इस चीज़ को हम चेक करने के लिए क्या करेंगे, हम एक नीचे पैक पी टैग बनाएंगे, ठीक है, और इस पी टैग के अंदर हम इस इनपुट को डिस्प्ले करा रहे होंगे, राइट। सो इस तरीके से यार जो भी इस इनपुट की वैल्यू होगी वो हमेशा इसके अंदर डिस्प्ले होती रहेगी। अभी के टाइम पे यार बिल्कुल खाली है, राइट। तो चलो अब इसमें कुछ वैल्यू डालने की कोशिश करते हैं। तो हम लिखते हैं अपना इवेंट E V E N T, जो भी यहाँ से ट्रिगर होगा हम उसको कैप्चर करेंगे, ठीक है, और उस इवेंट को हम बेसिकली स्टोर करा रहे होंगे किसके अंदर, इनपुट वन की वैल्यू के अंदर, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बोला था कि इनपुट वन की अगर आपको वैल्यू को चेंज करना है तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, क्योंकि हम यूज़ सिग्नल का यूज़ कर रहे हैं तो हमको लिखना पड़ेगा इनपुट डॉट वैल्यू, और यहाँ हम लिखेंगे इक्वल्स टू, और फिर हम यहाँ जिस तरीके से हम जावास्क्रिप्ट में सिंपल टारगेट करते हैं उसी तरीके से हम लिखेंगे event dot target dot value, right. तो चलो लिखते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ यहाँ लिख दिया इनपुट जो डॉट जो वैल्यू है, ठीक है, इसकी वैल्यू को बेसिकली चेंज करके क्या कर देना है, जो भी यहाँ input dot target dot value के अंदर जो भी चीज़ें आएंगी, ठीक है, वो बेसिकली कहाँ आ जानी चाहिए, इस हमारे इनपुट वन के अंदर सेव हो जानी चाहिए, ठीक है। और जो भी हम यहाँ लिखेंगे वो बेसिकली यहाँ अपने को डिस्प्ले होना चाहिए, ठीक है, अपने स्पीड टैग के अंदर। तो चलो आते हैं, अगर आप यहाँ देखोगे मेरे पास एक इनपुट टैग आ गया है, तो अगर मैं अब यहाँ कुछ भी लिखता हूँ तो आप देख रहे हो कि यार मैं लिख तो रहा हूँ, इसकी वैल्यू भी चेंज हो रही है, मगर ये जो है, ठीक है, ये जो इनपुट वन है, ठीक है, इनपुट वन जो यहाँ डिस्प्ले होना था ऐसा कुछ हो नहीं रहा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यार जो Qwik में है ना, Qwik में जो ऑन चेंज वाला इवेंट है वो ऑन चेंज नहीं होता, ठीक है, वो क्या होता है, वो oninput होता है, ठीक, ध्यान देना।
जिस तरीके से जावास्क्रिप्ट में आप कहीं भी पढ़ोगे तो वहाँ क्या होता है कि ऑन चेंज होता है इवेंट का नाम, ठीक है। तो हमारे केस में यहाँ Qwik के अंदर ये OnInput है, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे ऑन पे इनपुट और अब इसको सेव करते हैं, जाते हैं यहाँ चेंज करने की दोबारा से कोशिश करते हैं तो आप देखो इस तरीके से हमारा अब यहाँ जो भी हम वैल्यू डाल रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं डालता हूँ विकास सिंह, ठीक है। तो ये बेसिकली मेरा स्पीड टैग के अंदर प्रिंट हो रहा है, ठीक है। और आपको मैं एक और चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। क्या होगा यार अगर मैं इस इनपुट वन को सीधा ऐसा रखूँ और सिर्फ इनपुट ऐसे रख के इक्वल्स टू कर दूँ तो आप देखो यहाँ एरर आने लगा। और अब मैं यार यहाँ चेंज करूँगा तो इसकी वैल्यू जो भी मैंने आपको बताया था कि पिछली वीडियो में कि हम यार इनपुट वन डॉट वैल्यू करके चेंज करते हैं, और मैंने वो स्ट्रक्चर भी बताया था कि क्यों, ठीक है। तो आप समझ चुके होंगे कि यार क्यों हम इनपुट वन डॉट वैल्यू करते हैं। जब भी हम बेसिकली यूज सिग्नल का यूज़ करेंगे तो हम उसकी वैल्यू को एक्सेस या फिर चेंज करने के लिए, एक्सेस तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं मगर चेंज करने के लिए आपको इस तरीके से इनपुट वन डॉट वैल्यू का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ ये आता है कि यार यहाँ अगर आप देखोगे तो ये बेसिकली लाल हो गया, ठीक है। तो ये लाल क्यों हो गया? यार ये लाल इसलिए हो गया क्योंकि इसको इसका टाइप हमने डिफाइन नहीं किया है ना। तो चलो यहाँ तो अपने इनपुट वन का टाइप डिफाइन किया, मगर ये जो इवेंट डॉट टारगेट है इसकी टाइप अभी तक डिफाइन नहीं है, ठीक है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस इवेंट डॉट टारगेट की जो टाइप है उसको डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक। और इसको मेरे को रैप करना पड़ेगा एक ब्रैकेट के अंदर, और यहाँ हम लिखेंगे इस तरीके से एज, राइट। तो अब यार अगर आप देखो तो अभी एरर हट चुका है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यार ये जो एरर आ रहा था, जो आपको लाल सा निशान देखा, ठीक है, ये आपको इसलिए दिखा क्योंकि यहाँ इवेंट और टारगेट को अपने को वैल्यू को स्पेसिफाई करना पड़ता है कि भाई इसका टाइप क्या है, ठीक है। तो इसका टाइप क्या है कि यार ये जो इनपुट एक तरह का इनपुट एलिमेंट है, अगर हम क्लिक में देखेंगे तो यार ये यहाँ से चेंज होकर जो हमारा H T M L input element है ये बेसिकली किस में चेंज हो जाएगा, इवेंट हमारा इवेंट हमारा चेंज हो जाएगा event input H T M L click event में, ठीक है, क्लिक इवेंट या क्लिक एलिमेंट में, इवेंट में, राइट। तो अब चलो दूसरे आप पे, दूसरे एग्जांपल पे आ जाते हैं। तो अब चलो दूसरे एग्जांपल पे आ जाते हैं और यहाँ हम देखेंगे क्लिक के साथ किस तरीके से काम करना है। तो अपन यहाँ काउंटर बनाते हैं, दो बटन लेंगे और फिर एक वैल्यू लेंगे जिसमें हम इस काउंट की वैल्यू को डाल रहे होंगे, ठीक है। और बटन के क्लिक पे बेसिकली हम इस काउंट की वैल्यू को इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे, ठीक है। तो चलो पहले ये काम कर लेते हैं। तो चलो अभी हम यहाँ देख सकते हो कि हमारे पास दो बटन है, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं ऐड, यहाँ लिख देते हैं माइनस, या फिर यहाँ लिख देते हैं प्लस और यहाँ लिख देते हैं माइनस, ठीक है। और जो भी यहाँ काउंट की वैल्यू होगी, ठीक है, उसको हम बेसिकली यहाँ यहाँ इस जगह पे प्रिंट करा रहे हैं, इस जगह पे जो कि अभी इनिशियली ज़ीरो है, ठीक है। तो चलो अभी बेसिकली मेरे को क्या करना पड़ेगा, अपने को यहाँ OnClick इवेंट लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं लगाता हूँ OnClick, ठीक है। और इस OnClick के बेसिस पे क्या होना चाहिए, इस OnClick के बेसिस पे जो भी यहाँ से इवेंट ट्रिगर होगा हम उसको नाम देते हैं इवेंट, ठीक है। हम उसको कैप्चर करते हैं और फिर हम इस इवेंट की जो भी वैल्यू होगी उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे कि यार जो इसकी वैल्यू है काउंट की वैल्यू को उसको एक इंक्रीज़ या एक बढ़ाएंगे या एक कम करेंगे, ठीक है। तो क्या मेरे को इस इवेंट की ज़रूरत है, ठीक है, एग्जैक्टली मेरे पास नहीं है, तो मैं बेसिकली क्या कर सकता हूँ, इसको डायरेक्ट इस तरीके से सिर्फ खाली भी रख सकता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं लिखूँगा यार काउंट डॉट वैल्यू, काउंट डॉट वैल्यू को बेसिकली मेरे को क्या करना है, मेरे को यहाँ इसकी वैल्यू को एक इंक्रीज़ कर देना है। तो मैं लिखूँगा प्लस वन, ठीक है। तो मैं इस तरीके से कर सकता हूँ, ठीक। और मैं साथ में इसी चीज़ को दोबारा से कॉपी कर लेता हूँ पूरे को पूरे को, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ प्लस कर रहे हैं और दूसरी जगह हम इसको माइनस कर रहे होंगे तो हम इसको कॉपी करते हैं, यहाँ ऑन बटन पे दूसरे माइनस वाले बटन पे आते हैं, यहाँ इसकी वैल्यू को रख देते हैं और इसकी वैल्यू को हम क्या कर देते हैं माइनस वन, ठीक है, माइनस इक्वल्स टू वन, ठीक है। तो बेसिकली क्या करेगा, अभी जो भी इसकी वैल्यू होगी इसमें बेसिकली यहाँ एक माइनस कर देगा और यहाँ जो भी इसकी वैल्यू होगी, जो भी प्रेजेंट वैल्यू होगी, ठीक है, उसमें इसको प्लस कर देगा, ठीक है। तो चलो अभी देखते हैं कि ऐसा हो रहा है कि नहीं। अगर मैं अभी इसको प्लस वाले बटन को क्लिक करता हूँ तो देखो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, इस तरीके से इसकी वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है। और मैं यहाँ अगर इसको माइनस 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 करूँ, ठीक है, तो आप देखोगे इस तरीके से इसकी वैल्यू कम हो रही है, ठीक है। I hope यार आपको ये दोनों चीज़ समझ में आ गई आ गई होंगी कि आपको किस तरीके से OnClick और ऑन चेंज इवेंट को हैंडल करना है, ठीक है। तो चलो यार मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.